नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अभियंत, स्वागत करता हूँ आपका अपने YouTube चैनल Farming india में। आज की इस वीडियो में हम आपको गुलाब की कलम लगाने का बिल्कुल ही आसान और सबसे अच्छा तरीका बताएँगे। इसके द्वारा यदि आप गुलाब की कलम लगाते हैं तो उसके लगने के हंड्रेड परसेंट चांस रहते हैं और इस तरीके से यदि गुलाब लगाया जाए तो उसमें जो उसकी जड़ें हैं वह ज़्यादा निकलती हैं, जिससे वह बड़ा होकर उसमें अधिक मात्रा में फूल आते हैं। दोस्तों, यह तरीका बिल्कुल ही आसान है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, सबसे पहले आपको ऐसी कलम की चयन करना है जो ना तो ज़्यादा पुरानी हो और ना ज़्यादा नई। जैसे यदि आप जो नई कलम है उसका पेड़ उपयोग करते हैं तो उसके लगने के कम चांस रहते हैं और जो अधिक पुरानी किस्म गुलाब की कलम रहती है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, तो उसके भी कम लगने के ज़्यादा चांस रहते हैं। इसके लिए आपको मीडियम कलम चाहिए, ना वो ज़्यादा पुरानी हो ना ज़्यादा नई। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यह बिल्कुल एक जो हमारे हाथ की छोटी उंगली रहती है उसकी मोटाई के बराबर होना चाहिए और उस पर जो जो इसके नए कलम निकलते हैं वह निकलने के जो इसके पीका निकलते हैं, जहाँ से जिसे हम पीका बोलते हैं, वह होना चाहिए। और इसे आप ऐसी काटें कि इसमें जो पीके हैं इसके लगभग इसमें इसके चार पीके रहें, ताकि दो अपन लोग उसके जो ज़मीन है उसके अंदर कर देंगे जिनसे जड़ निकलेंगी, और जो दो उसके पीके हैं उसको ज़मीन के ऊपर कर देंगे जिससे उसकी नई कलम लग निकलेगी। दोस्तों, आपको इसमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो इसके कांटे रहते हैं उनका मुंह नीचे की तरफ हो, वह नीचे की तरफ झुके हुए होना चाहिए, तभी वह सीधी कलम लग रहती है और तभी वह ग्रो होती है। और इसकी साइज़ लगभग जो हमारे हाथ का बेथा रहता है उसके बराबर यानी लगभग छः सात इंच की होनी चाहिए। दोस्तों, आपको जो इसके पीके का भाग रहता है इसका ऊपर और नीचे से वहाँ से आपको काट लेनी है। दोस्तों, यह पीका है, इसी के द्वारा जड़ निकलती हैं और अपन लोगों को दो पीके इसके अंदर रखने हैं। आपको एक डिस्पोजल गिलास ले लेना है जिसमें नीचे छेद किए हुए हैं ताकि उसमें पानी का भराव ना हो सके। और इसमें जो साधारण मिट्टी है उसको लिया हुआ है। यह बिल्कुल ही साधारण मिट्टी हमारे बगीचे की है और जो इसके कलम है, उसके जो पीके हैं वह ऊपर की ओर होना चाहिए। कलम सीधी रहने की यह स्थिति है कि उसके जो पीके हो वह ऊपर के ऊपर हो और उसके जो कांटे हो वह नीचे की ओर हो। हमने यह शहद ले रखा है। यह एक प्रकार से रूटिंग हार्मोन का काम करता है। रूटिंग हार्मोन मतलब आपको बता दें कि यदि आप अपनी कलम में यह लगाते हैं तो उससे अधिक जड़ें निकलती हैं, जिससे आपका पौधा आने वाले समय में अधिक फूल देता है। दोस्तों, आपको कलम के जो नीचे का भाग रहता है, उसको किसी चाकू या ब्लेड की मदद से छील लेना है। दोस्तों, आपको यह ज़्यादा मात्रा में नहीं छीलना है, इसे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा छीलना है। यदि आप इसे ज़्यादा छील लेते हैं तो इससे जो कलम में फंगस लगने के ज़्यादा कारण रहते हैं, जिससे कलम लगने के बाद भी वह सूख जाती है। दोस्तों, अब आपको इस जो कलम छीली हुई है, उसे जो शहद है उसमें अच्छी तरह से डुबा लेना है ताकि उसमें शहद अच्छी तरह से चिपक जाए। और दोस्तों, जब उसमें शहद अच्छी तरह से बिल्कुल चिपक जाए, अच्छी तरह से माने जब चिपक जाए, फिर उसे जो दालचीनी आती है, जो कि मसालों की दुकान पर आपको आराम से मिल जाएगी, उसे पीस कर उसका पाउडर बना लें। दोस्तों, आप जो यह देख रहे हैं, मैं यह दालचीनी पाँच रुपए की लाया था और इससे लगभग आधी डिब्बी पाउडर बन गया है। यह भी रूटिंग हार्मोन का काम करता है। शहद और दालचीनी का पाउडर यह दोनों ही रूटिंग हार्मोन का काम करते हैं। दोस्तों, यह दालचीनी आपको जो मसालों की दुकान रहती है उन पर आसानी से मिल जाएगी। आपको कलम में शहद लगाने के बाद उसे दालचीनी के पाउडर में अच्छी तरह से भिड़ा लेना है ताकि उसमें जो दालचीनी का पाउडर है वह अच्छी तरह से लग जाए। दोस्तों, इस विधि से यदि आप कलम लगाते हैं तो उसमें अधिक मात्रा में जड़ें निकलती हैं, जिससे वह जल्द ही ग्रो होता है और उसमें अधिक मात्रा में फूल आते हैं। दोस्तों, अब आपको यह कलम एक गिलास जो हमने लिया हुआ है उस मिट्टी में लगानी है। दोस्तों, आपको लगाते समय इस बात का ध्यान रखना है कि जो यह कलम लगाएँ आप, वो थोड़ी तिरछी होनी चाहिए। दोस्तों, तिरछी इसलिए क्योंकि यदि कलम तिरछी होगी तो उससे जो नई कलमें निकलेंगी वह सीधी ऊपर की ओर होंगी, और यदि आप सीधी कलम लगा देते हैं तो उस कलम के लगने के चांस कम रहते हैं, और उस यदि वो लग भी जाए तो उससे निकलने वाली कलम टेढ़ी रहती है, इसलिए आपका पौधा टेढ़ा हो जाता है।
दोस्तों, आपको जो कलम है उसे थोड़ी तिरछी लगा देने के बाद उसमें थोड़ी सी मात्रा में, बिल्कुल कम मात्रा में जो पानी है वह डाल देना है। दोस्तों, अब आपको यह पानी डाल देने के बाद जो आपकी कलम है और जो आपका डिस्पोजल गिलास है, उस डिस्पोजल गिलास के ऊपर आपको एक दूसरा डिस्पोजल गिलास लेना है और उस डिस्पोजल गिलास को ढक देना है। दोस्तों, डिस्पोजल गिलास को ढकने के बाद आपको उसे अच्छी तरह से टैप लगा देना है ताकि उसमें जो बाहरी हवा है वह ना जा सके। दोस्तों, इस गिलास से ढकने का मतलब यह रहता है कि उसमें ह्यूमिडिटी क्रिएट हो जाती है जितनी उस पौधे के उगने के लिए ज़रूरी हो और वह पौधा जल्द ही उगाता है। दोस्तों, अब हमने यह कलम अपने जो बड़े पेड़ हैं, जैसे मैंने अभी यह अपनी कलम नींबू के पेड़ के नीचे रख देनी है। आपको भी यह कोई भी जो छायादार पेड़ हो उसके नीचे रख देनी है और लगभग सात ही दिन में आपकी यह कलम में से पीका निकल आएंगे और यह आपकी लगने के लिए तैयार हो जाएगी। आपको यह डिस्पोजल गिलास काट के और अपनी कलम दूसरी जगह लगा देना है।